कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने कैलाश विजयवर्गीय और उनके बेटे विधायक आकाश विजयवर्गीय पर जमकर बयानों के तीर चलाए। इस दौरान सज्जन सिंह वर्मा ने कहा कि सत्ता हटने की पीड़ा वे सह नहीं पा रहे हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट। मध्य प्रदेश की सियासत में बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय और उनके बेटे विधायक आकाश विजयवर्गीय के बयानों से हलचल मची हुई है। लिहाजा कमलनाथ सरकार की तरफ से कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने भी पलटवार करने के लिए मोर्चा संभाल लिया। मंत्री सज्जन वर्मा ने मीडिया से चर्चा के दौरान कहा कि कैलाश विजयवर्गीय ने सरकार गिराने की धमकी दी है। ये वो लोग हैं जो सत्ता के लोलूप हैं, सत्ता जाने की पीड़ा सहन नहीं कर पा रहे हैं।
कैलाश विजयवर्गीय ने फिर धमकी दी है कि हम बहुत जल्दी सरकार गिरा देंगे। कमलनाथ जालसाजी तरीके से सरकार चला रहे हैं। ये वो लोग हैं जो सत्ता के लोलुप हैं, पद लोलुप हैं। सत्ता से हटने का जो पीड़ा उनको हुई है, उस पीड़ा को सहन नहीं कर पा रहे। इसलिए कमलनाथ जैसे व्यक्ति को, जिन्होंने मध्य प्रदेश में पहला उपचुनाव हुआ झाबुआ विधानसभा का, उसमें रिकॉर्ड मतों से कांग्रेस का प्रत्याशी जीता है। ये सिद्ध हो गया कि कांग्रेस की सरकार, कमलनाथ की सरकार बहुत अच्छे ढंग से काम कर रही है।
सज्जन वर्मा ने कहा कि महाराष्ट्र और हरियाणा चुनाव से ये सिद्ध हो गया है कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी से जनता का मोह भंग हो गया। महाराष्ट्र में इतने दिन हो गए, इनकी औकात नहीं कि सरकार बना पाए।
नरेंद्र मोदी और भाजपा का मोह भंग हो रहा है आम जनता से, ये सिद्ध कर दिया है महाराष्ट्र के चुनावों ने और हरियाणा के चुनाव ने, विधानसभा के चुनाव ने। ये मोह भंग होता साफ दिख रहा है। आज इतने दिन हो गए महाराष्ट्र के चुनाव को, इनकी औकात ही नहीं है कि वहाँ सरकार भाजपा बना पाए। हरियाणा में जो दुर्गति हुई है भाजपा की, मात्र इकतीस सीट आई, उसके बाद भी बढ़ चढ़ के नरेंद्र मोदी और अमित शाह महाराष्ट्र और हरियाणा के भाजपाइयों को बधाई देते फिर रहे हैं।
वहीं आकाश विजयवर्गीय के बयान को लेकर कहा कि तुम्हारे घर का बिल जीरो आ रहा है, ये समय बदला हुआ है, ये कांग्रेस की सरकार है, तुम खाली हाथ नहीं आते हो तो सरकार के पास भी लोहे की जंजीरें हैं। ऐसे लोगों को लोहे के गहने पहनाए जा सकते हैं।
दूसरी तरफ आकाश बाबू बोल रहे हैं कि यदि बिजली के बिल कम नहीं किए तो हम जब उतरेंगे सड़क पे तो खाली हाथ नहीं रहते हैं।
जब तुम्हारे घर का बिल ज़ीरो आ रहा है, शर्म आना चाहिए इस परिवार को। अधिकारियों पे दबाव डाल के अपने घर का बिल, बिजली का बिल कई महीनों से ज़ीरो आ रहा है। ये इसके प्रूफ भी हमारे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने, विवेक खंडेलवाल और गिरीश ने दिए हैं। जब तुम अपने घर का करा सकते हो दबाव डाल के अधिकारियों पे, लेकिन अधिकारी ये समय बदला हुआ है, कांग्रेस की सरकार है, ईमानदार लोगों की सरकार है। यदि तुम खाली हाथ नहीं आते हो तो सरकार के पास भी लोहे के भारी भरकम जंजीरें हैं। ऐसे अताताइयों को वो गहने लोहे के पहनाए जा सकते हैं, क्योंकि ये सरकार किसी से, नरेंद्र मोदी, अमित शाह जैसे से लोगों से नहीं डरी, तुम्हारी तो औकात अदना है।
वहीं सज्जन सिंह वर्मा ने कहा कि पेंशन घोटाले मामले की रिपोर्ट आने वाली है और जल्द ही घोटालेबाजों पर कार्रवाई होगी।
कैलाश विजयवर्गीय जालसाज बताते हैं और तुमसे बड़ा जालसाज इस मध्य प्रदेश में कैलाश बाबू कोई है नहीं। पेंशन घोटाले की फाइलें खुल गई हैं, रिपोर्ट आने की बिल्कुल तैयारी है, आठ दस दिन में कभी भी आ जाएगी। तुमने उन लोगों का पैसा खाया, मजलूम दुखियारे लोगों का, जिन्हें वृद्ध लोगों का, जिन्हें सरकार देती है दो सौ ढाई सौ रुपये, वो जीवन यापन करते हैं, उनकी राशि का घोटाला, पेंशन की राशि का घोटाला किया, देश प्रदेश की जनता माफ़ नहीं करेगी।
कुल मिलाकर पीडब्ल्यूडी मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने पूरी बेबाकी के साथ कैलाश, आकाश और बीजेपी पर जमकर बयानों के तीर चलाए। Bureau report, MP news, Indore.